नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमार एकलवे और आप देख रहे हैं बात सच है अब इमरान खान ने एलान कर दिया है कि चाए कुछ भी हो उन्हें इस मदरसा मुल्क का पीम नहीं बनना है पाक असेंबली में उन्होंने काय की वे पीम भले ही बने रहे पर उनका नजरिया नहीं बदलेगा यानि दूसरों को घबराना नहीं कहने वाला इमरान नोड़ा आज खुदी घबराया हुआ है पाकिस्तान में मैनस वन के फरमोली की चर्चा जोरो पर है और इमरान खान की सक्ता खतम होने के कयास बढ़ गए है कहने वाले तो यह भी कहते हैं कि इमरान खान पाकिस्तान में करसना मंदर की नीव रखकर दुनिया से ख्याती पाने के ख्वाब देख रहा था मगर कट्रपंध्यों ने इमरान की सारी ओजना पर पलीता लगा दिया जिसके बाद कुछ तैमन चाब मुल्लाओं ने मंदर की आधार सिला को उखार कर फैक दिया या एक टोपी बाजने कुकूर की आवाज में बांग भी दी है यानि इमरान की गरदन का सरिया निकल चुका है और उसे धरातल पर बिखरे मुल्लाओं के तैमन रोटोपी नजर आने लगे है बड़ी बात यह कि इमरान लोने ने कली वेंटिलेटर बनाने वाली एक फैक्ट्री का उद्गाटन किया है उन्होंने यह कहकर मंदरसा जमात को गदया नर्त कराए कि अब पाकिस्तान खुदी वेंटिलेटर का निर्मान करने जा रहा है लेकिन मैं यह भूल गए कि वेंटिलेटर में परियुक्त होने वाले कई इस्टुमेंट भारत से ही आया होते हैं जिनके लिए पाकिस्तान को एक बार फिर से वारत किसरन में आना पड़ेगा पर फिलाल वेंटिलेटर बनाने वाली फैक्ट्री का रिबन कटा है पहला वेंटिलेटर यहां से कब बार आएगा इसकी कोई समय सीमाते नहीं की गई है पर लगता यूँ है कि वेंटिलेटर की सकल देखने से पहले ही इमरान की सरकार वेंटिलेटर पर चली गई है पाकिस्तान में ताजा सर्वे के मताबिक 27% लोग नवासरीप की सरकार चाते हैं तैरीक इनसाब को 24 और पीपुल्स पार्टी को 11 फिस्दी लोग वोट देने के पक्स में है खास बात यह है कि पाक संसद में इमरान सरकार अलबबत में मानी जा रही है मुतेदा कौमी मुमेंट जैसे सायोगी दल इमरान सरकार से किनारा कर चुके है इसका मतलब यह है कि तब दिली की आंडी फूट चुकी है अब इमरान के फूटने की बारी है वैसे भी पाकिस्तान में राजनेतिक इस्थरता भारत के लिए घाटे का सोदा है यह मुल्ला मुल्क जितना ऐस्थिर रहेगा यहां गरीबी और उत्पातिक परवर्ती के तैमंद बाज उतने ही बढ़ेंगे इमरान जैसे फूटनेत आने जाने से इस मुल्क की नितिया नहीं बदल सकती है अब बाजवाएंड कमपनी किसी नए मौरे से माइनस वन को पलस में बदलने के लिए माधा पच्ची कर रही है पर मामला यह तक नहीं है भारत चीन की टैंसन के बीच अगर इमरान पद त्यागते हैं तो यह पाकिस्तान के लिए बड़ा खत्रा हो सकता है पाक विशे सगों का मानना है कि भारत पाकिस्तान की राजनेतिक सुन्यत का फैदा उठा कर पियों के पर धावा बोल सकता है इमरान सरकार ने 18 अगस्त में गिलगिट में चुनाव का एलान किया है उनके जाने से इस घोसना को बड़ा धटका लग सकता है का तो यह भी जा रहा है कि इमरान खान दुआरा कुर्ची छोड़ने की बात पाकिस्तान की बिगडी अर्थ ववस्ता और रसूगदार लोगों के घोटाले में नाम आने की एक बड़ी वज़य मानी जा रही है यही लोग अब इमरान को बार का रास्ता दिखाने पर अड़ गए हैं इन रसूगदारों का नेत्रतु इमरान के खासम खासरे जांगीर तरीन कर रहे हैं उन पर चीनी और अनाज घोटा लेके कई बड़े आरोप हैं पाकिस्तान की राजनीती में आने वाले दिन काफी उतल पतल भरे हो सकते हैं अगर इमरान सत्ता छोड़ने का फैसला करते हैं तो भारत को इसका जितना फायदा मिलता है उसमें देर नहीं करनी चाहिए भारत का पहले उदेश से यह होना चाहिए कि किसी भी परिस्तिती में गिलगिट में चुनाव नहीं होने पाई यह चुनाव गिलगिट बाल्ची स्टार में भारत की दावे को कमजोर कर सकते हैं भारत को ब्यान ब्याजी नहीं करके एक्शन की आव सकता है वैसे भी इस देश में 1947 से लेकर गुलाम कस्मिर पर तक्रीर ही हुई है अब तक्रीर रिसेतर तस्वीर बदलने की जुरूत है बड़ी बात यह है कि हमारी सेना ऐसा करने में सक्सम है इसके साथ अनुमति दोस्तो जै जवान जै किसान जै हिंद वंदमात्रम